निश्चित तौर से हम लोगों की बहुप्रतीक्षित ये मांग थी और हम लोग चाहते थे कि हम सबके नेता आदरणीय राहुल जी निश्चित तौर से उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ें और अमेठी रायबरेली दोनों ही परिवार है, दोनों ही रिश्ते हैं। आप देखेंगे रायबरेली से राहुल जी हैं और अमेठी से किशोरी लाल जी, जो निश्चित तौर से लगातार जनता की सेवा करने वाले, जनता के बीच में रहने वाले और पार्टी के कार्यकर्ताओं को, पार्टी के एक एक मतलब उस अमेठी और रायबरेली के गांव को भी जानने वाले <clears throat> लोग वहाँ पर सामने हैं। मैं सबसे धन्यवाद देना चाहूँगा अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को, पूरे सीसी की जो हमारी कमेटी है जिन्होंने राहुल जी को ले आकर रायबरेली से चुनाव लड़ना लड़ना उनका हुआ। और रायबरेली एक परंपरागत सीट जहां पर विकास हमेशा रहा, हमेशा विकास का कार्य हुआ। अमेठी के अंदर भी वही हाल है। मैं समझता हूँ कि दोनों ही जगह से बहुत ही पारिवारिक रिश्ता है गांधी परिवार का, कांग्रेस का। इसलिए आप देखिए सबसे विश्वस्त और अपने एकदम नज़दीकी किशोरी लाल जी को चुनाव अमेठी से लड़ाया गया। मैं आदरणीय आप नेता राहुल जी को जीत की अग्रिम शुभकामनाएं देता हूं और निश्चित तौर से उनके लड़ने से पूरे देश का माहौल, पूरे देश के अंदर एक माहौल पूरी तरीके से जो पहले ही बदला था और मजबूती से खड़ा हो गया है। और मैं आपको इतना कहना चाहूँगा कि इसका असर आने वाला जो जो पांच चरण का चुनाव है, पांचों चरण के चुनाव पे ज़बरदस्त असर पड़ने वाला है और कांग्रेस इंडिया गठबंधन पूरी ताकत के साथ सरकार 2024 में बनाने जा रही है। ये ये तय हो गया, राहुल जी लड़ने वाले लोग, फाइटर लोग पीछे नहीं हट सकते, लड़े लड़ रहे हैं और निश्चित तौर से भारी बहुमत से जीतेंगे, भारी वोटों से जीतेंगे। साथ साथ किशोरी लाल जी जो पार्टी के बहुत ही पुराने कार्यकर्ता हैं, पार्टी के प्रति बहुत ही वफादार और बहुत ही संघर्ष करने वाले, अमेठी और रायबरेली की जनता के साथ हमेशा उनका हमेशा लगाव रहा है और हमेशा काम करते रहे हैं। मेरी उनको बहुत शुभकामनाएं।
अध्यक्ष जी, नॉमिनेशन कब तक हो सकता है?
नॉमिनेशन आज है, आज नॉमिनेशन होगा जी। आ, आ, आज आखिरी दिन है नॉमिनेशन का।
आज राहुल जी
आज राहुल जी आज नामांकन करने जा रहे हैं और निश्चित हम लोग की अग्रिम शुभकामनाएं हैं। <clears throat> हम सब लोग उनको बधाई देते हैं, बाबा विश्वनाथ से प्रार्थना करते हैं कि वो भारी बहुमत से जीतें और इंडिया गठबंधन की सरकार बने। हम सब यही कामना करेंगे।
रायबरेली से बीजेपी ने दिनेश प्रताप सिंह जी को उतारा है, तो क्या लगता है किस तरीके से आप देखते हैं, क्योंकि 2019 में सोनिया मैम के खिलाफ वो Lok Sabha Election.
दिन देखिए, दिनेश सिंह को लड़ाना या भाजपा का कोई भी कैंडिडेट कहीं भी लड़ रहा है उसका कोई मतलब इसलिए नहीं है ना कि आप सब जानते हो कि दिनेश सिंह कांग्रेस में पले थे, कांग्रेस के साथ ही काम किया, सारी बातें की, तो इनके पास तो बीजेपी के पास तो लड़ने वाले लोग कहीं बचे ही नहीं हैं। हर जगह यही हाल हो रहा रखा है। आप बनारस में देख लो, उठा के तीसरा कैंडिडेट दे दिया इस बार, आज फिर दे दिया।
पहले बसपा बसपा से भाजपा की मिली भगत है, कितना भी कुछ कर ले बनारस में मोदी अमित शाह कुछ भी कर ले, इस बार जनता का मन विचार यहाँ पर पूरी तरीके से बदला है। और जो राहुल जी ने आज जो निर्णय लिया है, पार्टी ने जो निर्णय लिया है, वो बहुत दूरगामी परिणाम है और इसका असर पूरे देश में, विशेष रूप से उत्तर प्रदेश और पूरे देश में पड़ने जा रहा है।